हलो एप्रिवन कैसे हैं आप सब आप सो देखमाटूप चैनल अलीनर एक्षन जैसे कि आप सभी चानती होंगे कि विवेक चौधरी और खुशी पंजाबन की पीच जो कंडरवर्ची लेकर सोचल मीडिया पर काफी टाइम से चर्चा चल रही थे चार महीने से खुशी पंजाबन और विवेक चौधरी सोचल मीडिया से गायब थे ना तो वो यूट्यूब पर कोई अपनी वीडियो अप्लोड कर रहे थे और ना है इस्टाग्राम पर कोई रिल्स वगरा या फिर कोई पोस्ट सामने आई लेकिन अब विवेक चौधरी और खुशी पंजाबन ने अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर अपने पेटी राजा के बर्थटे की कुछ फोटो शेयर की हैं जिससे देखकर फैंस को बहुत जादा खुशी मिले हैं क्योंकि खुशी और विवेक एक साथ नजारा हैं परिवार एक साथ नजारा रहा है और खुशी अभी काफी अच्छे से सबके साथ नजारा रहे हैं तो यह है वह फोटो तो जिस तरह किसे आप इस फोटो पर यह सवाल उट रहा हैं कि यह पहले की हैं यह अभी की नहीं है काफी मतलब मन में सवाल उट रहे हैं लोगों के वो समझ नहीं पा रहे हैं लेकिन अब इस बात से आप देखें कि अगर विवेक या खुशी के बीच कुछ होता तो कभी भी मतलब विवेक की फोटो अपने इंस्टाग्राम पर मतलब शेयन नहीं करते हैं हमने आपको यहीं बोला है कि आप फोटो पर ध्यान दें तो इसलिए कहा है क्योंकि राजा इन फोटो में काफी बड़ा लग रहा है और जो पहले छोटा है तो मतलब फेस से बहुत फर्क पड़ता तो अगर यह पहले की फोटो हैं तो यानि कि जब राजा का बाधरी था इस तो वो खत्म हो चुकी थोड़ी बहुत मन मुटाओ हो चुका था तो उसकी वज़े से एक खुशी अपने माई के जाकर के बैड़ गी थी लेकिन वो जो पाती चल रहे थी के डाइवार्स लेने वाले हैं अच्छा एक बात और सामने यह आई थी भी पिछले दिनों यह चौधरी पर यह उनके परिवार वालों पर तो इसलिए खुशी जो है मतलब विवेक का घर छोड़ कर अपने माई के में जा चुकी और किसी का यह कहना है कि विवेक की बहन के देवर की डैथ हो गई है और मतलब वो कुछ यह तो हम नहीं जानते क्या क्या मसला है तो सचा है नहीं मालो तो इसलिए हमने नहीं बनाई लोगों को लग रहा था कि खुशी और विवेक सोचल मीडिया से गायब है वह नहीं इस्टाग्राम अकाउंट पर अपने अक्टिव हैं और नहीं वह सोचल मीडिया पर इंसा जाए कितना भी कुछ कितना भी बिजी होगा लेकिन कहीं से कहीं तक भी ना कोई खुशी का अता पता है और नहीं विवेक का अब जैसे ही राजा का बर्थडे आता है तो विवेक चौधरी फोटो अपने इसना क्राम पर शेयर करते हैं जिससे फैंस बहुत जादा खुश होए कि कम से कम कुछ तो आया विवेक की तरफ काफी मातम इचाया हुआ है टेंशन बहुत जाद है तो मतलब 20-25 दिन पहले जो डैथ बताई है तो हुई है मतलब 14 यह तो हम नहीं जानते कि मतलब खुशी के परिवार में हुई है या विवेक के परिवार में क्योंकि कंफ्यूज है हम लोगों की बातों से कोई कुछ बो साफ नहीं कि और पता नहीं कि वो सगी भावी है भी या नहीं या कौन है या फिर फेक कमेंट कर रही है क्योंकि हमने एक बात नोट की है कि अगर चलिए मान लेते हैं कि 20-25 दिन पहले किसी की डैथ हुई है और वो भी बड़े हाथसे के वज़ा से है तो आप यहां अज़ बन रा जाएगे तो उसमें भी पुरा परिवार एक साथ नज़र आ रहा है तो अगर यह तस्वीरे सची हैं और इसी साल मतलब राजा की बातड़ी की तस्वीरे हैं तो पुरा परिवार काफी खुश है लेकिन कुछ लोगा के कहना है कि जो विवेक की मा है वो काफी गुस सवाल भी उठा है कि यह पहले की अके नहीं क्याकी इस सोटोस में जो खुशी और विवेक दिख रहा है तो उनके फेस को देखकर रहे हैं कि यह पहले की लेकिन अगर हम राजा को प्र ध्यान देन ग्हां दें तो हमें लग रहा है कि यह धो हजार चॉबिस की ही हैं और इस से कम कुछ तो बताएं कि वो कब आने वाले हैं कब एक्टी होंगे या फिर किसी काम से वो बीजी हैं या उनकी यहां पर कोई हाथसा हो गया जिसकी डेट की वज़ा से वो मतलब एक्टिव नहीं है शोचल मीडिया पर कुछ तो कहें लेकिन कुछ भी नहीं क्योंकि जो फैंस इनको पसंद करते हैं देखना तो वो बहुत जादा मतलब कमेंड कर रहे हैं और जब इनसान किसी को पसंद करता है बार बार उनको देखता ह है तो एक महबत ही हो जाती है उनसे लगा हो जाता है तो इसलिए पबलिक का भी हग बनता है फैंस का जानने का कि आखिर क्या बात है क्योंकि फैंस की वज़ा से ही आज यह लोग यहां तक आए हैं तो फैंस को पुरा हग बनता है पबलिक को भी बताने का कि आखिर क्या रि कुछ नहीं मालूब लेकिन अगर हो सकता है कि खोशी या विवेक के बीच कुछ ऐसा चल रहा है तो जिब टैंक्शन होती है तो तब कोई किसी बात करने का मन नहीं करता कोई पोष्ट वगरा करने का क्यों कि उस वक्त नाजुक मसले होते हैं कि जरा सी भूल चूप की वजह स परिशानी बहुत बड़ी खड़ी हो जाती है तो हो सकता है कि इसलिए खोशी और मतलब विवेक खामोश हैं इसलिए दोनों ने चुपी साथ ली हैं जैसे कि आप सभी को मालूम है कि विवेक और खोशी चुप बहने वालों में से नहीं काफी वह बोलने वाले हैं लेकिन ना जाने ऐसा क्या हुआ कि वह खंवोश हैं अचा अब जिसों के से पिछले दिनों बात ये भी उठ रही थी कि विवेक चोधरी का किसी लड़गी के साथ हैं और दूसी तरव ये बात आई थी कि खोशीका किसी और से अफैर हैं तो किसी का भी अफैर नहीं है दोनों ने टिक टॉक के जमाने से एक दूसरे को पसंद किया था और उसी पसंद के तोरान दोनों ने जल्दी ही शादी भी कर ले टिक टॉक तो अब इंडिया में अलॉण नहीं है, बंद हो चुका है लेकिन उसके बाद इस्टाग्राम पर आएं और दोनों ने फिर शोचल मीडिया पर अपनी पहचान बनाए तो दोनों की लव मैरिश थी जल्दी आसानी से तूटने वाली नहीं है, दोनों एक दूसरे को बहुत जादा पसंद करते हैं हाला कि यह बात सही है कि खुशी पंजाबन और विवेक काफी गुस्से वाले हैं, मतलब एक दूसरे की बातों को जल्दी से बरदाश करना इनके बहसे बाहर है, तो हो सकता है कि दोनों में किसी बात को लेकर जड़प हो गई हो और खुशी बरदाश नहीं कर पाई क्योंक तो खुशी अपने माई के जाकर बैठ गई हो, तो वही सब चलाओ, लेकिन ये बाती तो आम होती है, नचाले ऐसे कितने घर में हजबन वाइक को लेकर प्रावलम हो जाती है, लेकिन कुछ तो पोस्ट करना था ताकि फैंस को रहत मिल जाती, कि मतलब खुशी और विवेक तो आपको क्या लगता है इन तस्वीरों को देखकर, क्या ये तस्वीरे इसी साल राजा के बाधरे की हैं, या फिर पहले के, या फिर वज़ा कुछ और है, तो कमेंट बॉक्स में अपने राय जोर दीजीगा, अब आप सिजाज चाहते हैं मिलते हैं नेक्स्टूडियो मे क्रें मिलते हैं